हेलो दोस्तों, इस टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जाम में बार बार मिलता होगा और यह clock का क्वेश्चन है। जैसा कि आपको पता होगा कि ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है और यह SSC में पूछा गया क्वेश्चन है। आज हम तीन चार क्वेश्चन के साथ आपके साथ आए हुए हैं जो आपको बिहार SSC, railway SSC ऐसे महत्वपूर्ण जो एग्जाम है आपका, उसमें आपको बार बार इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। लेकिन आप क्या करते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन में काफ़ी समय लगाते हैं और हम इस समय को बचत करने के लिए हम आपके साथ बिल्कुल शॉर्ट मेथड के साथ आपके साथ ये पाँच मिनट का वीडियो होगा जो आपको एग्जाम में बहुत बड़ा काम आएगा। ठीक है, सबसे पहले ये देखिए दोस्तों कि एक घड़ी में छः बजकर छत्तीस मिनट हो रहे हैं तो दोनों सुइयों के बीच का कोण क्या होगा। दोस्तों हमको पता है कि यह क्वेश्चन आपसे बना होगा और आप श्योरली बनाए होंगे, लेकिन क्या होगा कि आपका समय थोड़ा सा ज़्यादा लगा होगा। दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन अगर हमको ज़्यादा से ज़्यादा अगर बनाना होता है तो इसको क्या करते हैं, तो हम अलेवन बाई टू एम तीस गुने एच यानी एच गुने तीस प्लस माइनस एंगल, इस पे हम बनाते हैं। ठीक है, और इस पे बनाते हैं तो हमको क्या कहता है कि बनाने के क्रम में समय थोड़ा सा ज़्यादा लग जाता है और आपका आंसर निकलता है, लेकिन समय थोड़ा ज़्यादा लग जाता है। इसको हम शॉर्ट मेथड में कैसे बना सकते हैं, हम आज आपको एक क्वेश्चन के दो से तीन मेथड बताएंगे, जो आपको अच्छा लगेगा उसको आप अपना सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले ये देखिए दोस्तों कि आपको इस टाइप का जब भी आपको क्वेश्चन मिले, इस टाइप का जब भी आपको क्वेश्चन मिले तो आप क्या कीजिए कि एक घड़ी ले लीजिए और घड़ी में आप क्या कीजिए कि पदों का अंतर, पदों का अंतर कहने का मतलब ये हुआ दोस्तों कि देखिए ये आपका एक घड़ी है, ठीक है, ये घड़ी है और इस घड़ी में जो है आपका ऊपर बारह रहता है और नीचे में छः रहता है और यहाँ पे आपका तीन होती है और यहाँ पे आपका नौ होती है। मान लीजिए कि आपका कहीं अगर समय दिया हुआ है कि आपका बारह बजकर पंद्रह मिनट हो रहा है, ठीक है, अगर आपको बारह बजकर पंद्रह मिनट हो रहा है तो दोनों पदों दोनों पदों का अंतर कहने का मतलब ये है दोस्तों कि पहला जो आपका घंटा वाला सुई होगा वो तो आपका बारह पर होगा ही, दूसरी बात कि आपका जब पंद्रह मिनट यानी घड़ी में जब पंद्रह मिनट की बात आएगी तो आपका जो सुई होगी वो आपका क्या होगा, तीन पे होगा। यानी कि हम यहाँ ये कह सकते हैं, ये देखिए अगर हम यहाँ पर इसको हम केंद्र मान लेते हैं तो अगर बारह पंद्रह यानी कि ये अगर घंटा वाला सुई मानते हैं तो ये आपका यहाँ होगा और ये आपका जो होगा ये आपका यहाँ होगा, और इसके बीच में जब आपसे कोण पूछा जाएगा दोस्तों तो ये आपका जो डायरेक्ट दिख रहा है ये कितना का कोण बना रहा है, तो वो आपका नाइन्टी डिग्री का कोण बना रहा है। ये तो आप डायरेक्ट देख रहे हैं कि ये समकोण त्रिभुज है इसलिए आपका 90 डिग्री। इसको हम ट्रिक पे कैसे बदलेंगे, तो सबसे पहले देखिए दोस्तों इसको आप छोड़ दीजिए, इसको आप पहले सीखिए कि इसको यानी कि आप तो सबसे पहले इस यहाँ पे थ्योरी में समझ लिए, अब देखिए कि short tricks के माध्यम से इसको हम कैसे बनाते हैं। देखिए दोस्तों दोनों पदों का अंतर, आपका फार्मूला क्या होगा कि दोनों पदों का अंतर, दोनों पदों का अंतर गुने तीस प्लस माइनस मिनट का आधा, ये फार्मूला आपका रहेगा, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन रहे clock का, अगर आपको जल्दी बनाना है तो इस फार्मूला पे आप बना सकते हैं। जैसा कि आपको यह दिख रहा है कि बारह बजकर पंद्रह मिनट, ठीक है, आपका समय बारह पंद्रह हो रहा है, दोनों पदों का अंतर। सबसे पहले देखिए घंटा का सुई तो आपका बारह पर होगा, यानी कि देखिए बारह, दोनों पदों का अंतर। अगर मिनट का सुई अगर पंद्रह मिनट पे है तो आपका घड़ी जो होगा वो आपका तीन पर होगा, तो माइनस तीन गुना तीस। और देखिए दोस्तों, अगर आपका यहाँ पे माइनस आएगा तो आप यहाँ पे माइनस लीजिए, और यहाँ पे अगर आपका प्लस आएगा तो वहाँ पे प्लस लीजिए, ठीक है। यहाँ पे माइनस प्लस दोनों है, माइनस कब लेना है और प्लस कब लेना है, जब आपको इस दोनों का अंतर अगर माइनस आएगा तो माइनस लीजिए, अगर इस दोनों का अंतर अगर प्लस आएगा तो आपको प्लस लेना है, ठीक है। तो यहाँ देखिए बारह में से तीन जाएगा तो नौ बचेगा, यानी प्लस में नौ बचेगा। यहाँ पे है आपको प्लस लेना है और प्लस में क्या लेना है, मिनट का आधा। मिनट देखिए आपका कितना हो रहा है, तो मिनट हो रहा है पंद्रह, पंद्रह का आधा जो आपका होगा वो आपका साढ़े सात डिग्री होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपका नौ हो जाएगा और नौ को तीन से गुना कीजिएगा तो आपका हो जाएगा नौ तिहाई सत्ताईस और प्लस में सात पॉइंट पाँच, ठीक है। यह हो जाएगा दो सौ सत्तर और प्लस सात पॉइंट पाँच, यानी कि टोटल जो है दो सौ सतहत्तर पॉइंट पाँच आ जाएगा इसका बीच का कोण। ये जो आया दोस्तों इसको हम बोलते हैं बृहद कोण, ठीक है। दोनों सुइयों को बीच ये जो है आपका बृहद कोण आया। जब भी आपको डायरेक्ट कोण पूछा जाता है दोस्तों तो उसमें क्या है कि आपका छोटा कोण होता है। छोटा कोण निकालने के लिए आपको क्या करना होता है कि एक घड़ी में, ठीक है, एक सर्किल पे एक बार अगर पूरा अगर आप चक्कर लगाते हैं तो आपका तीन सौ साठ डिग्री का कोण बनता है। तो आप क्या कीजिए दोस्तों कि आप तीन सौ साठ में से दो सौ सतहत्तर पॉइंट फाइव को घटा लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए घटाइएगा तो आपका ये दस हो जाएगा, दस में से पाँच गया पाँच हो जाएगा, यहाँ पे नौ, नौ में सात गया दो, और यहाँ पे हो जाएगा आपका पाँच, पंद्रह में से सात गया आठ, और यहाँ पे यानी कि साढ़े बेरासी डिग्री का कोण जो है आपका दोस्तों बनेगा, ठीक है। यहाँ पे हमको देखने में तो समकोण लग रहा है, लेकिन आपका रियल में इसका कोण कितना बनेगा तो वो आपका साढ़े बेरासी डिग्री का कोण बनेगा। आशा करते हैं कि यह ट्रिक आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं कि अपने क्वेश्चन पर कि आखिर मेरा क्वेश्चन क्या है दोस्तों। देखिए क्वेश्चन में आपको ये दिया हुआ है कि यदि किसी घड़ी में छह बजकर छत्तीस मिनट हो रहे हैं तो दोनों सुइयों के बीच का कोण क्या होगा, ठीक है दोस्तों। अगर इस टाइप का क्वेश्चन अगर आपको दिया हुआ रहे तो इस टाइप का क्वेश्चन को हमको कैसे बनाना है एग्जाम में, ये देखिए दोस्तों। जब भी अगर आपका रेशियो से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में दिखे, जब भी अगर आपको रेशियो से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में दिखे तो उसको अगर आप शॉर्ट में कैसे बनाना है, देखिए छः आपका जो समय दिया हुआ है वो आपका छह बजकर छत्तीस मिनट, ठीक है। इसको आप क्या कीजिए कि रेशियो में कटा लीजिए, यानी कि रेशियो कटाने का मतलब छोटा में बदल दीजिए। इसको जो है छः कम छः और छः छः का छत्तीस, इसका जो है रेशियो दोस्तों एक अनुपात छः आ जाएगा। जब भी दोस्तों एक अनुपात छः और एक अनुपात पाँच, एक अनुपात छः और एक अनुपात पाँच आए तो उसमें क्या करना है, अगर आपको डायरेक्ट क्वेश्चन बनाना हो, जल्दी बनाना हो, तो आपको क्या करना है कि मिनट का आधा डायरेक्ट कर दीजिए, यानी कि 36 आपका दिया हुआ है, अगर उसका आधा कीजिएगा तो इसका जो है आपका 18 डिग्री का कोण बनेगा और ऑप्शन बी में। आशा करते हैं कि यह क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और आपका अगला प्रश्न है, यदि किसी घड़ी में दो बजकर बीस मिनट हो रहे हैं तो दोनों सुइयों के बीच का कोण क्या होगा। ये देखिए दोस्तों, यह बिहार SSC का पूछा हुआ प्रश्न है और यह भी जो है आपका रेशियो पे आधारित प्रश्न है, रेशियो पे आधारित प्रश्न है। लेकिन बोलिएगा कि इसमें तो सर एक अनुपात पांच का नहीं बन रहा है और एक अनुपात छह का नहीं बन रहा है। तो देखिए इसमें होगा क्या दोस्तों, दो बजकर आपका समय जो दिया हुआ है वो 20 मिनट का समय दिया हुआ, इसको आप रेशियो में कटाइएगा तो एक अनुपात दस आ जाएगा। जब भी रेशियो एक अनुपात दस आए आपको याद रखना होगा, ठीक है। अगर याद नहीं रहेगा तो फिर आप इस टाइप का क्वेश्चन इस मतलब ट्रिक के साथ नहीं बना सकते। अगर आपको याद है कि एक अनुपात पाँच और एक अनुपात छः आएगा तो मिनट का आधा करना है। अगर आपको याद है कि एक अनुपात दस आएगा तो आपको क्या करना है, मिनट का अढ़ाई गुना करना है। मिनट का अढ़ाई गुना, देखिए मिनट आपका दिया हुआ है बीस और बीस का आप करते हैं अढ़ाई गुना तो इसका जो है फाइनली आंसर वो आपका पचास डिग्री हो जाएगा, जो कि ऑप्शन बी में है। और आपका ये प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया थोड़ा सा टाइपिंग, इसलिए आपका पचास होगा, ठीक है। आशा करते हैं कि ये भी क्वेश्चन आपको समझ में अच्छा से आ गया होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब आइए दोस्तों, ये क्वेश्चन जो है आपका बिल्कुल दोनों पदों पे अंतर पर आधारित है, ठीक है। हम आपको दो क्वेश्चन आपको रेशियो पे आधारित बताए हैं। ये जो है railway का एग्जाम, railway का एग्जाम में अगर आपको जब भी clock से क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों तो आपको अक्सर देखिएगा कि आपका जो है ना ये यानी कि मिनट वाला जो है ना वो एकदम एग्जैक्ट पदों पर जाकर रोकता है, यानी 20 मिनट पूछेगा, 25 मिनट पूछेगा, 30 मिनट पूछेगा, 40 मिनट, इस टाइप से, यानी कि आपको बयालीस, बयालीस मिनट नहीं पूछेगा, 23 मिनट नहीं पूछेगा, इस टाइप से नहीं पूछता है, ठीक है। बयालीस तेईस मिनट इस टाइप का क्वेश्चन आपको SSC में होता है, जिसको आपको एकदम सॉल्व ही करना पड़ेगा कि इलेवन बाई टू मिनट तीस गुने एच प्लस माइनस एंगल पर, ठीक है। इसको देखिए अब हम दोनों पदों पे अंतर वाला ट्रिक पे बनाते हैं कि इसको कैसे बनाना होता है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताएं दोनों पदों का अंतर। देखिए घंटा वाला तो एकदम आठ पे रहेगा ही। अगर घड़ी में आपका 45 मिनट, घड़ी में आपका 45 मिनट हो रहा है तो घड़ी का जो एक मतलब मिनट वाला सुई जो होगा वो मिनट वाला सुई आपका नौ पर जाएगा, ठीक है। नौ पचे पैंतालीस यानी कि नौ पे जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, इसमें 30 से गुना करना है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर माइनस आएगा तो माइनस, और यहाँ पे अगर प्लस आएगा तो प्लस। देखिए आठ में से नौ तो जाएगा नहीं, यानी कि माइनस आएगा तो यहाँ पे आप माइनस दे दीजिए। और मिनट का आधा यानी कि बाईस दशमलव पाँच कर लीजिए, ठीक है। यहाँ देखिए एक गुना तीस हो जाएगा और माइनस बाईस पॉइंट फाइव हो जाएगा और आपका जो आंसर निकल के आएगा वो आपका सात दशमलव पाँच डिग्री आएगा, जो कि ऑप्शन डी में। आशा करते हैं कि ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। देखिए ये railway एएलपी का पूछा हुआ प्रश्न है जो आपका 2022 में हुआ था एग्जाम, उसका प्रश्न है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों सब आपका लास्ट क्वेश्चन यह है और यह railway का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस टाइप के क्वेश्चन में आपको बहुत सारी परेशानियां होती होगी बनाने के क्रम में और इस टाइप का क्वेश्चन आपको कुछ बातों को ध्यान रखना होगा, कुछ बातों को याद रखना होगा, तब इस टाइप का क्वेश्चन आप बना पाएंगे, ठीक है। दोस्तों ये क्वेश्चन है कि यदि घड़ी की घंटे वाली सुई 18 डिग्री आगे घूमती है तो उसी दौरान मिनट वाली सुई कितने डिग्री घूमेगी। दोस्तों आपको ये बताया जा रहा है कि घंटा का सुई 18 डिग्री घूमती है। सबसे पहले दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए कि घंटा का सुई एक मिनट में कितने डिग्री घूमती है, ठीक है। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि जो आपका घंटा यानी कि ये देखिए आवर, आवर वाली जो सुई है एक मिनट में हाफ डिग्री का कोण बनाती है और आपका जो मिनट वाली सुई है एक मिनट में छः डिग्री का। अगर ये दोनों बात अगर आपको दोस्तों याद है तो परीक्षा में जो है आपका क्वेश्चन बनाना बिल्कुल इजी हो जाता है और आप आसानी से उस टाइप का इस टाइप का क्वेश्चन बना सकते हैं। तो देखिए ये दोनों बात आपको याद शायद होगा ही। अब हम बनाते इस टाइप का क्वेश्चन को बनाना है कैसे। देखिए दोस्तों अगर एक मिनट में हाफ डिग्री का कोण बनाती है घंटा का सुई, यानी कि एक मिनट में हाफ डिग्री का कोण अगर बनाती है तो दोस्तों आपका देखिए एक डिग्री का कोण बनाने में घंटा का जो सुई है, एक डिग्री का कोण बनाने में घंटा का जो सुई है वो आपका दो मिनट का समय लगेगी, ठीक है। आपको घंटा का सुई को बढ़ाना कितना है यानी कि घुमाना कितना है, तो आपको घंटा का सुई को 18 डिग्री घुमाना है, यानी कि इसका जो मान है मान लीजिए इसको 18 पे लेके आएंगे तो इसका जो है 18 गुना हो गया। उसी तरह इस अगर मान लीजिए आप आगे से कर लिए गुना, पीछे से नहीं कीजिएगा तो पीछे वाला रूट जाएगा कि हमारा ना, ठीक है। तो इस अगर आप इधर से गुना किए हैं तो आप इसको इधर से भी गुना कर दीजिए, कितना से, 18 से, 18 दूना का 36, यानी कि 18 डिग्री घूमने में आपका 36 मिनट का समय लगेगा। अगर आप यहाँ तक आ जाते हैं तो आपको आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब पूछ रहा है कि उसी दौरान मिनट वाली सुई, उसी दौरान मिनट वाली सुई कितना, यानी कि 36 मिनट में आपसे पूछा जा रहा है कि मिनट वाली सुई कितना डिग्री घूमेगी। तो दोस्तों आपको हम ये बता दें कि मिनट वाली सुई एक मिनट में जो है आपका 6 डिग्री का कोण बनाती है, तो यहाँ पे आपका 36 मिनट में यानी कि 36 गुना 6 यानी कि 216 डिग्री का कोण बनाएगी। आशा करते हैं कि यह भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों यह वीडियो आपको पाँच मिनट का था और आपको बेहतर लगा हो तो आप मित्रों के साथ जरूर शेयर करें। अगर इस टाइप का कॉन्सेप्ट और ट्रिक लेना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर जुड़े रहें।
हम्म, यस की यस तो कर देना।